हेलो दोस्तों कैसे हो सागत है आप सभी का मेरे चैनल पर और आज मैं बनाने जा रही हूँ मतर के छोले जिसे की बनाना बहुत ही असान है और ये सभी को बहुत पसंद आता है आप इसे अपनी फेवरेट रोटी या फिर चाबल के साथ खाएंगे या आपको बहुत पसंद आएगा तो फिर देर ना करते हुए चले इसे बनाना शुरू करते हैं तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक कर देना शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब चुरूर करना और केमेंट करके हमें जुरूर बताना कि आपको ये कि नमीज़ा पाने हो दो ना कुछ बजैया हो जिम्मछ गानी निए और भड़ा कें कर दो पाने हैज़ा हो दो ज़ूझा साफ कर लिया है पानी है जैशि beetलै और में गाल झाल निया फॉर कि तो तो यहां पर फे की तो बिल्स, मैं पानी तो नि onwards सब दित arada तोड़ा सा है इदम जरा से बेकिंग पाउडर हम यहां भी डाल देंगे ताकि मटर इदम अच्छे से उबल जाए नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और यह हल्दी पाउडर ताल देंगे जरा सा और ढगा देंगे उसके बाद में हमें एक सीटी आने तक पकाना है अगर आप इसमें ज़्यादा पानी एड़ करोगे तो यह काफी गीला गीला रहेगा तो आप अपने कॉर्डिंग कुछ भी एड़ कर सकते हो ज़्यादा या कम आप चाहे तो लान मिर्ची भी ले सकते हो हरी मिर्ची और अधरग भी लिया को मैंने थोड़ा सा तो यहां पे मैंने कुड़ाई में तेल चड़ा दिया है 2-3 चमज Kopf देल आप डाल सकते है इसमें उसके बाद में हम जीरा डाल देंगे और इससे थोड़ा सा पका लेना है ह कि मैं एक दमचाब करें, अगर आप सकते हो अगर आप चाहें तो आदरक और मिर्ची को टमाटर में पीस कर भी डाल सकते हो तो यहां पर हमें इसे थोड़ा सा भून लेना है उसके बाद में टमाटर डाल देंगे और टमाटर डालने के बाद में हम मसाले भी यहीं पर ही डाल देते हैं ताकि टमाटर के साथ में मसाले भी हमारे थोड़े से भून जाए और मसाले डालने के बाद में हमें 2-3 मिट tai इसे अच्छे से भून लेना है हमें इसे तब तक भूलना है जब तक כי मसालों से तेल अलग नहा होने लगे अब अनु से लगातार चलाते रहें और आप देख सकते हैं मसालों से तेल अलग हो गया है और हमारा बहुत ही अच्छा मसाला बून करके रेडी है, काफी अच्छी कुस्बू आ रही है तो अब हम इसमें ये छोला डाल देंगे, जो हमने मटर उबाल के लिया था और इसे थोड़ा सा चला देंगे, इसके बाद में हम यहाँ पर पानी डालेंगे तो पानी आप थोड़ा सा कम या थोड़ा सा जादा अपने इसाब से डाल सकते हैं, जैसे भी आपको ग्रेवी पसंद हो थोड़ी सी पतली या फिर थोड़ी सी काड़ी तो यहाँ पर मैंने लगबग डेड़ गलास पानी डाल दिया है और इसमें अब हम नमक डाल दिंगे, तो हमने नमक पहले भी डाल रखा है तो इसलिए हम यहाँ थोड़ा सा नमक ही डालना है और इसे चलाते हुए अच्छा सा उबाल आने तक हमें 2-3 मिनट तक पका लेना है तो यह अच्छा उबाल आ गया है, अब हम इसमें धनिया पती भी एट कर देंगे और बस इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और सर्ब कर लेंगे आप देख सकते हैं, बहुत ही असारी से हमने मटर के चोले को बना लिया है आपको अगर ज़्यादा तीखा पसंद हो तो आप इसमें लाल मुर्ची पाउडर का भी यूज़ कर सकते हो आप गरम मसाला का यूज़ भी कर सकते हो तो यहाँ पे मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है, आप देख सकते हो तो बहुत ही अच्छा हमारा मटर बन करके तयार है, मैं इसे हरी धनिया से गार्निशिंग कर देंगे आप चाहते हैं मुवीज के साथ खा सकते हो, आप इसे चावल या रोटी के साथ खाईए आपको बहुत पसंद आएगा अगर वीटियो अच्छी लगे होगी तो लाइक शियर जरूर करना, कमेंट कर देना और मेरे जनको सब्सक्राइब जरूर करना, थैंक्स वर वाचिंग, थैंक यू